Hello everyone, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta Hawks Educational Institute. मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों के सामने Conditioning शेयर किया था कि अनुबंधन होता क्या है, MEANING OF CONDITIONING शेयर किया था। आज मैं आप लोगों के साथ में CHARACTERISTICS OF CONDITIONING शेयर करूंगी। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये एक IMPORTANT टॉपिक है जो कि आपका B.Ed, CTET, UP TET, TETs के जो भी एग्जाम होते हैं, D El Ed, B.El.Ed, CDP, PSYCHOLOGY, सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जो pedagogy की तैयारी करते हैं उसके लिए भी ये जानना बहुत ज़रूरी है कि Conditioning है क्या, ताकि आप सही ऑप्शन को चूज़ कर पाएँ। और B.Ed first year Paper 3 learning and teaching का टॉप में ये टॉपिक दिया हुआ है आपका कि Conditioning क्या होता है, CHARACTERISTICS OF CONDITIONING क्या होता है। तो जो अनुबंधन की विशेषताएं हैं इसको हम स्टार्ट करने वाले हैं। और इसको स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो देखिए स्टार्ट करते हैं हम अनुबंधन की विशेषताएं, CHARACTERISTICS OF CONDITIONING की होता क्या है। There are following characteristics of the conditioning. तो जो इन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स दिए गए हैं, विशेषताएं दी गई हैं। और इनकी विशेषताएं स्टार्ट करने से पहले Conditioning के बारे में जो मैंने आप लोगों को बताया था कि अनुबंधन होता क्या, अनुकूलन क्या होता है, उसको ज़रूर पढ़िएगा। और अभी इसका एक एग्जाम्पल भी मैं आप लोगों को दूंगी। तो पहले हम कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेते हैं। फर्स्ट है हमारा Conditioning is use in the learning of behaviours and habits, यानी कि जो हमारे Conditioning है, जो अनुकूलन अनुबंधन हमारा होता है, वो किस लिए यूज़ किया जाता है, use in the learning of behaviours and habits. जो हम नए व्यवहार और आदतें सीखते हैं उसके लिए हमारा Conditioning यूज़ किया जाता है। सेकंड है it puts emphasis on modification of behaviour. तो ये किस पे जोर देता है, ये जोर देता है हमारा मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर में, ताकि जो हमारे जो बिहेवियर है, व्यवहार है, उसमें चेंज आ सके। अब देखिए कोई बच्चा है स्कूल में जा रहा है, एक केजी का नर्सरी क्लास में एक बच्चा जा रहा है, स्टार्टिंग में उसको क्या करता है वो, वो सीखता है ए बी सी डी सीखता है, क ख ग सीखता है। तो वो क्या होता है, वो, वो सिखाने के लिए टीचर क्या करती है, किस तरीके का इन्वायरमेंट क्रिएट करती हैं, उनको इस तरह का, का डॉट लगा के देती हैं कि वो बच्चा सीख पाए। तो वो क्या है, वो Conditioning है कि टीचर वो Conditioning कर रही है ताकि बच्चा जो है वो उसके बिहेवियर में चेंज आ सके, वो नई चीज़ें सीख सके। इसके बाद में थर्ड पॉइंट है हमारा it is based on stimulus and response relationship. It is based on stimulus and response relationship का मतलब क्या है, ये किस पे बेस्ड होता है, किस पे आधारित होता है, उत्तेजना और प्रतिक्रिया पर। यानी कि जो बच्चे को stimulus है वो सही दिया जाए ताकि उसका RESPONSE सही मिल सके, और अगर stimulus सही होगा तभी सही RESPONSE मिल पाएगा, अदरवाइज नहीं मिल पाएगा।
इसका एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आप लोगों को क्लियर करती हूँ कि सपोज़ कि हम चाहते हैं कि एक बच्चा जो है वो अच्छे से सीख पाए, अच्छे से काम कर पाए, उसकी राइटिंग अच्छे से हो पाए। अगर एक बच्चे की राइटिंग गंदी है तो राइटिंग अच्छी हो पाए, उसके लिए टीचर उसको सिखाएगी कि लाइनों में लिखना है, पर वो बच्चा नहीं कर रहा कि लाइनों में करना है, वो बच्चा नहीं कर रहा, वो उस तरह रिस्पॉन्स नहीं दे रहा। तो टीचर क्या करेगी, टीचर कुछ ना कुछ उसके साथ में हो सकता है कि कुछ कलर्स रख दे कि अगर आपने लाइन में लिखा तो आपको कलर्स मिलेंगे, या फिर अगर आपने ये सही लाइनों में लिखा तो आपको कोई कैंडी मिलेगी, कोई टॉफ़ी मिलेगी। तो क्या होगा, वो बच्चा उस पर रिस्पॉन्स करेगा, वो उसको लाइनों में लिखने की पूरी कोशिश करेगा। तो क्या होगा, ये रिलेशनशिप होगी stimulus and response and response के बीच में, यानी कि उत्तेजना और प्रतिक्रिया के बीच में ये रिलेशनशिप होगी और इसी पे बेस्ड होता है हमारा Conditioning. फोर्थ पॉइंट हमारा, it is a process of training. जो ये हमारा है क्या है, एक प्रक्रिया है ट्रेनिंग की, प्रशिक्षण की, a person to do something, जिससे कि एक बच्चा, एक जो पर्सन है वो कुछ कर सके, कुछ नया सीख सके। तो ये क्या होता है, एक प्रशिक्षण होता है Conditioning. Conditioning requires reinforcement for the conditioning of response, यानी कि Conditioning के लिए, अनुकूलन के लिए क्या ज़रूरी होता है, रीइंफोर्समेंट ज़रूरी होता है, पुनर्बलन जरूरी होता है। किस लिए, for the conditioning of response, जिससे कि हमें जो रिस्पॉन्स है वो अच्छे से मिल पाए। एक रेनफोर्समेंट बहुत ज़रूरी होता है। अभी जो मैंने कैंडी और उसकी बात की थी वो क्या है, वो एक रेनफोर्समेंट है जो बच्चे को मिल रहा है ताकि उसका रिस्पॉन्स अच्छा आ सके। इसके बाद में क्या है हमारा फोर्थ और जो हमारा सिक्स पॉइंट है, तो सिक्स पॉइंट क्या है हमारा, in conditioning the learning of the behaviour depends on the strength of stimuli and response relationship. यानी कि जो Conditioning है वो क्या है, द लर्निंग ऑफ बिहेवियर, जो Conditioning के अंदर हम व्यवहार को सीखते हैं तो वो किस पे डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है कि आपका जो स्टिमुलाई है, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, वो उत्तेजना यूज़ कर रहे हैं आप, वो कितना स्ट्रांग है। वो जितना स्ट्रांग होगा वो उसका रिस्पॉन्स उतना ही अच्छा होगा, और जितना अच्छा उसका उन दोनों का रिलेशनशिप होगा, बिहेवियर में चेंज भी उसी हिसाब से उतना ही अच्छा होगा। तो ये जो देखिए, जो मेन Conditioning में क्या चीज़ ज़रूरी है, स्टिमुलाई एंड रिस्पॉन्स। आपने देखा होगा जो Conditioning की मैंने आप लोगों के साथ में कंसेप्ट भी शेयर किया था, तो उसमें भी क्या था कि स्टिमुलाई और रिस्पॉन्स बहुत ज़रूरी है कि सही अगर स्टिमुलाई होगा तभी हमें सही रिस्पॉन्स मिलेगा। तो ये रिलेशनशिप दोनों में होना बहुत ज़रूरी है। तो ये मैंने आज आप लोगों के साथ में विशेषताएँ शेयर की हैं। अब इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स देख लेते हैं जो कि मैं हमेशा शेयर करती हूँ, ताकि जो बच्चे हिंदी में भी पढ़ रहे हैं उनको नोट्स बनाने में कोई मुश्किल ना हो। और जो मेरे जितने भी वीडियोस हैं वो सभी इंग्लिश मीडियम बच्चों के लिए और हिंदी मीडियम बच्चों के लिए दोनों के लिए हैं। तो और जो डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं वो इसीलिए होते हैं ताकि आप लोगों के डाउट्स क्लियर हो सके, वर्ड्स में आपको प्रॉब्लम ना हो, आप अपने अच्छे से नोट्स बना सकें। तो चलिए हम देखते हैं इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स।
फर्स्ट है हमारा बिहेवियर एंड हैबिट्स, व्यवहार और आदतें। सेकंड है हमारा एम्फेसिस, जोर या बल। Third is modification of behaviour, व्यवहार में संशोधन। Fourth is stimulus and response, उत्तेजना और प्रतिक्रिया। ट्रेनिंग, ट्रेनिंग मीन्स प्रशिक्षण। रिइंफोर्समेंट, रिइंफोर्समेंट का मतलब होता है प्रबलन या पुनर्बलन। स्टिमुलाई, स्टिमुलाई का मतलब होता है उद्दीपन, प्रेरणा या उत्तेजनाओं। तो ये सब स्टिमुलाई का मतलब है। जो बच्चे हिंदी में पढ़ रहे हैं, हिंदी में नोट्स बना रहे हैं, उनके पास कोई भी बुक होगी, अगर उनमें कोई वर्ड डिफिकल्ट वर्ड जो है वो डिफरेंट होता है, उसमें मीनिंग डिफरेंट है, इनसे भी अलग है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं। तो इसको आप पढ़िएगा, समझिएगा, और इसके आगे की मैं आप लोगों के साथ में और भी चीज़ें आप लोग को शेयर करूँगी, इसके फैक्टर्स आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी Conditioning के, ताकि आप लोग इसकी अच्छे से तैयारी कर पाएँ। और इसके साथ ही एमएड के भी वीडियोस में शेयर करूँगी, जो बच्चे एमएड कर रहे हैं, एमएड के चाहे किसी भी सेमेस्टर में हैं, उनके लिए मैं वीडियो शेयर करूँगी। और अलग से प्लेलिस्ट भी बनी हुई है, तो आप वो प्लेलिस्ट पर जाके देख सकते हैं और मेरे साथ बने रहिएगा ताकि वो अपडेशन आपको मिल सके। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दूसरों के साथ भी नॉलेज को ज़रूर बांटिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद।